तो प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे हैं digestive system की, पाचन तंत्र की। और लास्ट वीडियो में हमने एसोफेगस और स्टमक के बारे में जो है प्यारे दोस्तों कंप्लीट इंफॉर्मेशन जानकारी ले लिया था, कंप्लीट पढ़ाई कर ली थी। किसके बारे में? स्टमक के बारे में और ग्रास एसोफेगस ग्रास नली के बारे में। तो प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम पढ़ रहे हैं पाचन तंत्र, digestive system, तो इसमें बहुत सारे पार्ट आते हैं, अंग आते हैं, जिसमें से हमने जीभ, दांत, है ना, बकल कैविटी और एसोफेगस और फिर स्टमक तक की जो है पढ़ाई कर ली है। आज जो है प्यारे दोस्तों हम बात करेंगे किसकी? इंटेस्टाइन की, है ना। इंटेस्टाइन में हम जानते हैं small intestine और एक होता है large intestine. इसके बारे में आज हम कंप्लीट जानकारी लेंगे। तो प्यारे दोस्तों, मैं छोटेलाल कुमार महतो आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel RKD science classes में। तो प्यारे दोस्तों, आप लोगों से मेरा यही अनुरोध निवेदन है कि आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और शेयर लगातार करते रहिए। तो प्यारे दोस्तों, चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं, जो होगा इंटेस्टाइन, आंत का, है ना। तो आंत जानते होंगे आप कि हर किसी, हर प्राणी के अंदर में आंत पाया जाता है। एक लार्ज होता है और एक स्मॉल होता है। स्मॉल मतलब पतला वाला और लार्ज मतलब मोटा वाला आंत। हमारे एरिया में, गांव देहात में जो है इसे पोटा के नाम से जानते हैं, पोटा बोलते हैं, है ना। और बहुत सारा कहावत भी कहते रहते हैं इससे रिलेटेड, है ना। जैसे कि मैं खोरठावासी हूँ, तो अगर कुछ हार्ड वर्क करना होता है तो लोग बोलते हैं, अरे पोटवा दोहरा जीतो रे, दोहरा जीतो पोटवा ई कम्मा करे में, है ना। तो इस तरह से ये जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास जो होगा small intestine से। तो small intestine means that छोटी आंत या फिर इसी को क्षुद्र आंत भी कहते हैं, है ना। इसका वर्क क्या होता है प्यारे दोस्तों, कार्य क्या है इस small intestine का? तो कंप्लीट डाइजेशन प्लस एब्जॉर्प्शन, है ना। तो इसका काम क्या है? पूर्णतः पाचन करना और जो भी लिक्विड है उनका अवशोषण करना, सिर्फ वाटर को छोड़कर, है ना। मीन्स that water का एब्जॉर्प्शन जो है small intestine में नहीं होता है, ये बात आपको याद रखनी है। और लेंथ की बात करें small intestine की, तो वो होता है सिक्स से सिक्स पॉइंट नाइन मीटर, ओके, छः से छः दशमलव नौ मीटर जो है इसकी लंबाई होती है। अब बात करेंगे प्यारे दोस्तों कि part of small intestine. Small intestine के कौन कौन से पार्ट होते हैं? तो फर्स्ट होता है प्यारे दोस्तों ड्यूडेनम। ड्यूडेनम हमने देखा था अमाशय के साथ जो है ये ज्वाइंट था, है ना, इसी को बोलते हैं ग्रहणी। तो ये क्या होता है? कनेक्ट विथ स्टमक, अमाशय से क्या होता है? जुड़ा रहता है ये ड्यूडेनम। ओके, और इसका वर्क क्या है, काम क्या है? तो इसका वर्क क्या है प्यारे दोस्तों? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, फैट का, वसा का वायसीकरण करने का जो है ये काम करता है, है ना। और इस इमल्सिफिकेशन में जो है वायसीकरण में प्यारे दोस्तों क्या होता है? फैट प्लस बाइल जूस एक साथ मिलते हैं, है ना। तो इसमें क्या होता है? फैट, फैट मतलब कि वसा और बाइल जूस मिल करके क्या करते हैं? ब्रेक, फूड का breakdown into tiny particles, tiny particles, भोजन को सूक्ष्म कणों में जो है तोड़ने का काम करते हैं। ओके, उसके बाद सेकंड पार्ट होता है प्यारे दोस्तों जेजुनम, है ना, जिसको बोलते हैं मध्य आंत। इसका क्या काम होता है? रक्त संचार करता है हमारे बॉडी में, है ना, हमारे आंतों में या फिर पाचन अंगों में क्या करता है ये? बॉडी में रक्त का संचार करने का काम करता है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ब्लड कह सकते हैं। उसके बाद तीसरा फॉर्म होता है इलियम, है ना, क्या बोलते हैं? इलियम। इसका क्या काम है? ये जो है मेजर पार्ट होता है, मुख्य भाग होता है छोटी आंत का, है ना। हमने देखा फर्स्ट ड्यूडेनम, ये क्या करता है? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, फैट का जो है वायसीकरण करने का काम करता है। और फिर जेजुनम मध्य आंत रक्त का संचार करता है, किसमें? small intestine में। और फिर इलियम मेजर पार्ट, मुख्य भाग, ये क्या होता है? Connect with large intestine. Okay, बड़ी आंत के साथ जो है ये जुड़ा हुआ होता है या फिर जोड़ने का काम करता है छोटी आंत को बड़ी आंत के साथ। कौन? इलियम। यह आप याद रखिएगा। अब small intestine की अगर बात करें प्यार दोस्तों, तो small intestine में क्या होता है? फिगर लाइक प्रोजेक्शन, है ना, फाउंड हेयर, है ना। तो फिगर के, फिंगर के जैसा, अंगुलियों के जैसा यहाँ पर क्या मिल पाया जाता है? प्रोजेक्शन, है ना, जिसको क्या कहा जाता है? विलाई, है ना, which is called villi. Finger like projection found here which is called villi, है ना। तो अंगुलियों के समान संरचना इसमें पाया जाता है small intestine में, जिसको क्या कहा जाता है? विलाई कहा जाता है। अब विलाई क्या करता है? विलाई प्रोवाइड सरफेस एरिया, है ना, for small intestine, है ना। small intestine में जो विलाई क्या काम करता है, पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है उपलब्ध कराता है, और in which digestion of very easily, जिससे क्या होता है, पृष्ठीय क्षेत्रफल मिलने की वजह से जो डाइजेशन है, जो पाचन है, बहुत ही आसानी से होता है small intestine में। आप यहाँ फिगर में देख रहे होंगे कि इस तरह के एक small intestine बना हुआ है और उस इसमें जो ये रेड रेड लाइन बनाई हुई यही है विलाई, यही है क्या है, विलाई। तो इसमें क्या होता है, जैसे ये फूड इंटर हुआ इसमें, है ना, तो ये धीरे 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 स्मॉल फॉर्म में कन्वर्ट होते जाता है, ब्रेकडाउन इसका होते जाता है ना। तो यही हेल्प करता है, मतलब कौन, विलाई, मतलब कि भोजन को आसानी से पचाने में हमारी मदद करता है। ब्रेकडाउन ऑफ फूड मतलब कि यहाँ पर क्या होता है, ब्रेकडाउन ऑफ फूड, भोजन का मतलब कि स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स में टूटने का काम होता है। अब बात करेंगे प्यारे दोस्तों large intestine की। ओके, ये small intestine की कहानी यहीं तक थी। अब बात करते हैं small intestine की। अगर बड़ी आंत की बात करें तो इसमें क्या होगा, इसका लेंथ जो है प्यारे दोस्तों, लंबाई ये कितना होता है, 1.5 मीटर, कितना, 1.5 मीटर। और इसका डायमीटर क्या होता है, व्यास बहुत ज़्यादा, मतलब कि small intestine से बड़ा होता है, है ना। इसलिए ये इसका जो है कह सकते हैं कि ये large intestine होता है, मतलब इसमें व्यास जो है डायमीटर छोटा होगा, है ना, तो छोटा होगा तो वो पतला भी होगा, और ये डायमीटर इसका ज़्यादा होता है, जिसके वजह से ये मोटा भी होता है। ओके, अगर इसकी कार्यों की बात करें फंक्शन का, तो क्या क्या इसका फंक्शन है। इसका एक ही फंक्शन है प्यारे दोस्तों, एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड, फूड का जो है भोजन का अवशोषण करना। ओके, और मुख्यतः किसका, पानी का। यहाँ देख रहे थे पानी को एब्जॉर्ब नहीं किया जा रहा था, है ना, सारा चीज एब्जॉर्ब हो रहा था, लेकिन यहाँ पर पानी का एब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा था। लेकिन जो है पानी का एब्जॉर्प्शन कहाँ होगा, इस large intestine में होगा। ओके, large intestine में किसका एब्जॉर्प्शन होता है, वाटर का। अब बात करें प्यारे दोस्तों कि part of large intestine, large intestine के क्या क्या पार्ट होते हैं, कौन कौन से भाग होते हैं। एक होता है प्यारे दोस्तों सीकम। फर्स्ट क्या है, सीकम। ये क्या होता है, छोटी आंत से जुड़ा हुआ होता है। किससे जुड़ा हुआ होता है, छोटी आंत से। उसके बाद एक होता है कोलोन, जिसको मध्यांत्र बोलते हैं। ये मिडिल पार्ट होता है किसका, large intestine का। और एक होता है रेक्टम। रेक्टम मतलब मलाशय, है ना, लोअर पार्ट होता है किसका, large intestine का। large intestine का जो है लोअर पार्ट जो होता है, सबसे निचला भाग, उसको बोलते हैं रेक्टम। और रेक्टम है मतलब कि उसको मलाशय बोलेंगे। मलाशय मतलब कि जो भी हमारा खाने के बाद भोजन पचता है, है ना, और हम सुबह सुबह जाके बाथरूम में निकालते हैं, वही चीज़ जो है रेक्टम में जाके क्या होता है, जमा होता है। और जब हमें फील होता है कि हमें अब इसको निकालने की ज़रूरत है तो हम लोग तुरंत बाथरूम जाते हैं और आराम से निकाल देते हैं सुबह सुबह, जब भी लगे, ज़रूरी नहीं सुबह, लेकिन आदत होती है आदमियों की सुबह निकालने की। तो ये था प्यारे दोस्तों large intestine और साथ ही हमने देखा small intestine के, के बारे में। अगर वीडियो पसंद आया हो प्यारे दोस्तों, अच्छा लगा हो तो ज़रूर से चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए, है ना। और जितना हो सके उतना शेयर करते रहिए प्यारे दोस्तों, आपसे मेरा यही बारंबार अनुरोध है। तो प्यारे दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।